Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं दूसरा सैंपल पेपर। आपकी भारी डिमांड पे कि सर दूसरा पेपर, एक पेपर हो चुका, बड़ा मजा आया करने में। तो इसके बाद हम कर रहे हैं सीबीएसई सैंपल क्वेश्चन जो सीबीएसई लॉन्च करती है 2018 का। ये हमारे लिए यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए ब्रह्मास्त्र का काम करेगा। 80 मार्क्स का पेपर है। चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन ही बायोलॉजी का, हमारे कॉन्फिडेंस को हिलाने के लिए। Give an example of the flower which contain both stems and carpels. बता दो भाई क्या होता है आंसर, क्या हिबिस्कस या मस्टर्ड होते हैं, दो तरीके के। ओके, हिबिस्कस या मस्टर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। Mention any one point difference between the pepsin and trypsin. भाई मेरे ख्याल से हार्मोन होते हैं ना पेप्सिन एंड ट्राइप्सिन, नहीं होते हैं? चलिए देखिए, तो पेप्सिन देखिए प्रोड्यूस इन स्टमक है ना, एंजाइम होते हैं, and produce in pancreas trypsin. Okay, ये है acts in acidic medium and acts in basic medium. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number three,
बहुत शानदार
question number three देखिए। An element X has a mass number 35 and and number of neutron is 18. Identify the group and period. तो ये क्वेश्चन नंबर 3 जो है हमारा, ये हमारा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का है जो कि हट चुका है, तो इस पे हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ चलते हैं। Question number 4, an object of height 1.2 centimetre placed before a concave mirror of focal length 20 centimetre so that a real image is formed at a distance of 60 centimetre from it. Find the position of the object. What will be the height of the image formed? देखिए क्वेश्चन बच्चों, एन ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट 1.2 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर जो हाइट दी है कितनी दी है 1.2 centimetre before a concave mirror. तो आपके सामने कॉनकेव मिरर के सामने यहाँ पर रखी हुई कॉनकेव मिरर, देखिए कॉन्वेक्स और कॉनकेव मिरर हुआ करते हैं, तो ये मैंने बना लिया है कॉनकेव मिरर, ठीक है ना। तो कॉनकेव मिरर के सामने 1.2 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट रखा है, फोकल लेंथ कितनी इसकी 20 है, फोकल लेंथ इसकी कितनी है 20 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर इसकी फोकल लेंथ मान लो भाई साहब 20 सेंटीमीटर पे इसका फोकल लेंथ है। ओके, तो एफ इज इक्वल्स टू हो गया कितना, माइनस का 20। So what, so that a real image is formed at a distance 60 centimetre from it. तो आपको बताना इस तरीके से कि 60 भाई 20 पे यहाँ पे है तो 40 यहाँ का क्या होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, और यहाँ पर इसकी इमेज बन रही है, तो यकीनन इमेज कैसी बनेगी, उल्टी बनेगी, है ना, और 60 सेंटीमीटर पर इन्वर्टेड बनेगी image. Find the position of the object, कह रहा ऑब्जेक्ट की पोजीशन फाइंड करो। What will be the height of the image formed, आपको बताना है कि इमेज की साइज कितनी होगी। यस, तो सबसे पहले आपको क्या लगाना पड़ेगा बच्चों, यहाँ पर मिरर फार्मूला लगाना पड़ेगा, और मिरर फार्मूला लगा करके ये देखिए सारी चीजें आपके सामने दी गई हैं, यूज करना पड़ेगा इनको। ऑब्जेक्ट की हाइट दी गई है 1.2, खैर वो बाद में यूज में आएगी। ओके, 20 हो गया, ये एफ हो गया, वी हो गया, यू अननोन है, तो आपने फार्मूला लगा करके one upon V minus one upon, sorry one upon V plus one upon U, क्योंकि मिरर का फार्मूला होता है one upon F equal to one upon V plus one upon, ये फार्मूला लगा करके आपने बच्चों मेरे क्या फाइंड कर लिया, यू फाइंड कर लिया। क्या फाइंड कर लिया, यू। तो यू कितना आ गया, माइनस का 30, मतलब जो ऑब्जेक्ट है वो मिरर के 30 सेंटीमीटर फ्रंट में रखेगा, मतलब यहां पर 20 पे क्या था, फोकस था, थोड़ा सा 10 और आगे है ना, 30 पे रहेगा। अब आपको निकालना है मैग्निफिकेशन, क्या निकालना है, मैग्निफिकेशन। तो आपको पता है बच्चों magnification equal to H dash upon H that is equal to minus of V upon कितना? यू. तो एच डैश अपॉन एच, आपको ऑब्जेक्ट जो दिया गया कितना दिया गया? 1.2 का। कितना दिया गया है? 1.2 का। देखिए ना क्वेश्चन में दिया तो था भाई, कहाँ गया क्वेश्चन? ये है 1.2 सेंटीमीटर का आपको ऑब्जेक्ट दिया गया है, तो H dash upon 1.2 equal to minus of V, V कितना मिला है आपको बताइए? माइनस ऑफ 60 दिया है, बोलिए यस और नो। और यू आपका कितना आ चुका है? माइनस ऑफ, बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? तो इसको सॉल्व कर देंगे तो आपके पास में वैल्यू आ चुकी है एच डैश की, इमेज की साइज कितनी आ चुकी है? माइनस का 2.4। कौन बताएगा माइनस क्यों आ रहा है, निगेटिव क्यों आ रहा है? क्योंकि क्या बन रही है image? Real and inverted, inverted की वजह से क्या आ रहा है? माइनस आ रहा है, समझ गए ना। और 2.4 है मतलब रियल ऑब्जेक्ट से बड़ी है, काफी बड़ी है, है ना, दो गुने से ज्यादा बड़ी है। चलिए, why there is a need of the harness of the non conventional sources of energy, give two main reason. क्या जरूरत है भाई इसको हार्नेस करने की? Okay, our demand of energy is increasing to improve the quality of the life, growth and population, पहली चीज ये है। दूसरा, फॉसिल फ्यूल्स आर लिमिटेड, इसलिए नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज को बढ़ावा देना बहुत जरूरी है। चलिए सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। ओके, <clears throat> सिक्स क्वेश्चन आ चुका है सामने। क्या कह रहा है? Name the electric devices that convert mechanical energy to the electrical. भाई मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में बदलने वाली मशीन को क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक मोटर। क्या बोलते हैं? Electric motor. Draw the level diagram and explain the principle of the involve in this device. तो इसमें कौन सा प्रिंसिपल लगता है? इसमें लगता है force on a current carrying conductor in a magnetic field, है ना। अरे चलिए तो देख लेते हैं इसको थोड़ा सा कैसे काम करती है, ज्यादा दिक्कत नहीं है, इससे अपना चैप्टर रिवाइज हो जाता है। देखिए, electric generator convert mechanical energy to the electrical energy. It the principle, ये प्रिंसिपल बेटा इंपॉर्टेंट है। मोटर हट गई है बट इसका प्रिंसिपल नहीं हटा आपके सिलेबस से। The principle involve in the electromagnetic induction, the principle involve electromagnetic induction. It state that the electric current is induce. एक मिनट बेटा, एक मिनट, इलेक्ट्रिक मोटर पूछा है और जनरेटर का जवाब दे रहा है। एक मिनट, मैंने कहीं गलत तो नहीं पढ़ दिया है। Light the electric device that convert mechanical energy to electric, मैंने ही गलत पढ़ दिया बच्चों। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल, मतलब शादी में देखा होगा तुम लोग, पीछे एक मामा भग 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 करता हुआ जनरेटर रहता है और सामने वहाँ पर लाइट जलती है, बोलो हाँ है ना। तो मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल बदलने वाले क्या बोलते हैं? जनरेटर। क्या बोलते हैं बेटा? जनरेटर। तो गलती से मैंने मोटर लिख दिया। मोटर क्या करती है? इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल। यस, तो इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल नहीं है, यहाँ पर मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल है, तो क्या करता है? ये जनरेटर होता है। और ये किस पर काम करता है? Electromagnetic Induction.
Induction.
Okay, it state that electric is produced in a close circuit because of changing magnetic field. तो ये भाई साहब इसका पूरा का पूरा डायग्राम है। चलो बस ये डायग्राम बना के, खैर अब आता ही नहीं तो छोड़ दो इसकी बात, आगे पढ़ते हैं। What is the function of the earth wire in electrical instrument? तो अर्थ वायर का फंक्शन क्या होता है भाई साहब? ये एक जो आपके इलेक्ट्रिक सॉकेट्स वगैरह में से जो एक्स्ट्रा चार्ज आ जाता है, एक्स्ट्रा शॉक आता है, उससे अपन को क्या करता है, उसको वो अर्थ में जाकर के, अ, न्यूट्रलाइज कर देता है, अर्थिंग कर देता है और हमारी शॉक से रक्षा करता है। Earth wire in electrical instrument save us from the all possible electrical shocks. तो इलेक्ट्रिकल शॉक ताकि झटका ना लगे, हैवेल्स केबल। चलिए अगला देखते हैं।
Explain what short circuiting of an electric supply. Short circuiting क्या है भाई साहब? लाइव वायर का और न्यूट्रल वायर का मिलन, हाँ या ना? लाइव वायर और न्यूट्रल वायर जब प्लस और माइनस आपस में मिल जाते हैं तो दिवाली होती, बूम बड़ाम। यस, तो accidentally when the live and neutral wires of electric circuit comes into direct contact it is called short circuit.
Contact.
हो गया ना शॉर्ट सर्किट। चलिए अगला question, what is the usual current rating for a fuse wire in the line, है ना, in the line to feed lights and fans. मतलब हमारी जो डोमेस्टिक सप्लाई है उसमें जो करंट रेटिंग आती है फ्यूज वायर की वो क्या हुआ करती है? तो देखिए हमारे जो नॉर्मली फ्यूज वायर होते हैं वो कितने एम्पियर के? पाँच एम्पियर के। कितने के होते हैं? पाँच एम्पियर के, ठीक है ना। आप मतलब कभी किसी मार्केट में जाओगे, दुकान में जाओगे, आप उसको भैया फ्यूज उड़ गया है, तो वो बिना बोले आपको कितने एम्पियर का फ्यूज देगा? पाँच एम्पियर का। समझ गए ना? हाँ। अगला देखिए, अप्लायंसमेंट ऑफ टू किलोवाट और मोर पावर। अगर आपके जो अप्लायंसमेंट है टू किलोवाट या ज्यादा पावर के हैं, दो किलोवाट या ज्यादा पावर के हैं, तो आपको कितने एम्पियर का फ्यूज लगेगा? पंद्रह एम्पियर का। दो टाइप के आपको फ्यूज हैं, तो एक तरीके की जनरल नॉलेज वाली बात है भाई कि पांच एम्पियर का फ्यूज कम पावर के लिए और ज्यादा पावर के लिए दो किलोवाट से ज्यादा पावर के लिए कितने का? फिफ्टीन एम्पियर का। चलिए क्लियर है बच्चों? ओके, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। ओके भाई, हमको क्या बनाना है? सर्किट डायग्राम बनाना है, तो इसको मैं लेकर के चलता हूं। ओके, तो यहां पर इसको हम लेकर के चलते हैं। देखिए आ गए हैं क्वेश्चन को लेकर के, क्या कह रहा है क्वेश्चन पढ़ते हैं। Draw a circuit diagram of an electric circuit containing a cell. बहुत शानदार, ये देखो भैया सेल लगा दिया, अब की लग गई है, की ये देखो की लग गई है। ओके, आ एमीटर, एमीटर कहाँ लगता है? रास्ते में जा, ये लगा एमीटर लग गया है। Okay, resistor four ohm in series, टक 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 टक, फोर ओम का रजिस्टर लग चुका है। Combination of two resistor in parallel, ये देखिए पैरेलल में ओके, और ऊपर भी हाँ, चलिए एट ओम का इधर है और एट ओम का इधर है, पैरेलल। और volt meter across the parallel combination, और इन दोनों के पैरेलल में क्या लगाना है? Volt meter. Okay, parallel combination and volt meter across parallel combination, each of them dissipate maximum energy and can withstand maximum, थोड़ा क्वेश्चन छूट गया यहाँ पे, withstand maximum power of 16 watt without melting, find the maximum current that can flow without, uh, flow through three resistors. तो तीनों रेजिस्टेंस से हमारे पास जाने वाली पावर निकालनी है। यस, वोल्ट मीटर भी लगाना था जो मैं भूल गया था। तो वोल्ट मीटर इसने कहाँ बोला था? पैरेलल में। तो चाहे आप बच्चों यहाँ लगा दो, चाहे आप ऊपर लगा दो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। चलिए ये देखिए एमीटर है रास्ते में, बोलो यस और नो। एमीटर सीरीज में लगता है, ये फोर ओम है सीरीज में, दो आठ आठ के पैरेलल में। बोलो क्लियर है काम कि नहीं है? बोलो बन जाएगा। चलो भाई साहब, अब आपको क्या निकालना है? अब आपको निकालनी है मैक्सिमम करंट। बोलो यस और नो, हाँ या ना?
Yes sir.
यस, तो आपको मैक्सिमम करंट निकालनी तो सबसे पहले टोटल रेजिस्टेंस निकाल लो। क्या टोटल रेजिस्टेंस? अरे आठ और आठ, यहाँ पे देखिए आठ और आठ है, हाँ या ना?
आठ और आठ आपके पैरेलल में लगे हुए हैं, लगे हुए कि नहीं लगे हुए हैं, है ना? तो मैक्सिमम करंट आपको निकालनी है, मैक्सिमम करंट आपको निकालनी है कि इससे ये कितनी मैक्सिमम करंट झेल पाएगा, ये पूरे सर्किट में मैक्सिमम करंट कितनी झेल पाएगा। तो जो भी मैक्सिमम करंट जाएगी मेरे बच्चों, सबसे पहले उसका सामना किससे होगा? फोर ओम से। बोलो हाँ या ना? फोर ओम से। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर इन लोगों ने इसकी पावर दे रखी है, कहाँ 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 पावर दे रखी और दे रखी विद स्टैंड 16 वॉट. कितनी दे रखी पावर? 16 वॉट. बोलो यस और नो। और आप लोग 16 वॉट मतलब हर जो डिवाइस लगी हुई है यहाँ पे 4 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसकी पावर कितनी बोलो बेटा?
Yes sir.
16 वॉट. बोलो यस और नो। अब आपको पता है कि P equal to I square R होता है कि नहीं होता? बोलो P equal to I square पक्का?
R. Yes sir.
P equal to I square R. बोलो पावर कितनी दी है?
Sixteen.
आई लापता, बोलो हाँ या ना? आई का पता नहीं है। और बेटा रेजिस्टेंस जो है, बोलो बच्चा रेजिस्टेंस कितना है? बोलो 4 ओम है कि नहीं है? तो भैया आई स्क्वायर इक्वल टू सोलह कट गया, कितने बार बोलो? चार बार। आई स्क्वायर इक्वल टू कितना? चार। तो आई स्क्वायर इक्वल टू फोर, तो आई इक्वल टू कितना आ जाएगा? टू एम्पियर। मतलब अधिकतम जो करंट जा सकती है इस सर्किट में से कितने एम्पियर की होगी? टू एम्पियर की। बोलो समझ में आ गया ना? जो मैक्सिमम इस सर्किट में से करंट जा सकती है वो कितने एम्पियर की होगी? टू एम्पियर की। एनी प्रॉब्लम? एनी प्रॉब्लम? तो maximum current through the circuit is equals to two ampere. Circuit मतलब इस वाले रेजिस्टेंस में से, इस वाले रेजिस्टेंस में से कितनी जा सकती है बेटा? टू एम्पियर की। बोलो क्लियर है? यस। तो इससे यहाँ पर टू एम्पियर की सर्किट में से करंट जाएगी। अब देखो बेटा यहाँ पे टू एम्पियर की जा रही है, बोलो हाँ। अब टू एम्पियर की करंट जब यहाँ पे आई है बेटा, तो यहाँ से भी तो टू आ रही होगी, बोलो हाँ है ना। बट यहाँ पर टू जाकर के बटेगी क्योंकि दो लोग लगे हैं आठ और आठ का, बोलो हाँ है ना। तो आधा इसमें जाएगी और आधा इसमें जाएगी, क्योंकि भैया बराबर बराबर है ना, तो बराबर बराबर तो बंटवारा होगा, क्योंकि ये भी रेजिस्टेंस आठ का, ये भी रेजिस्टेंस आठ का, तो दोनों में बराबर बराबर कट जाएगी। तो इस तरीके से आठ ओम में कितने की करंट जाएगी? वन एम्पियर की। तो दो आंसर पूछे गए थे यहाँ पे, क्वेश्चन पूछे गए थे थ्रू द थ्री रजिस्टर्स, तीनों से जाने वाली मैक्सिमम करंट बताओ, तीनों से जाने वाली मैक्सिमम करंट आपको बताना है। तो तीनों से जाने वाली जो मैक्सिमम करंट आपकी निकल रही है यहाँ पे, है ना, तीनों से जाने वाली जो मैक्सिमम करंट आपकी निकल रही है, भाई दो रेजिस्टेंस तो आठ वाले हैं, तो दो में से निकलेगी एक एम्पियर की और एक में से निकलेगी दो एम्पियर की, क्योंकि जो आठ आठ वाले हैं वो कितने एम्पियर सपोर्ट करेंगे बोलो बेटा? टू एम्पियर नहीं बेटा, वन एम्पियर। कितने एम्पियर? वन एम्पियर। जो एक बेचारा फोर एम्पियर फोर ओम का लगा है वो कितने एम्पियर करंट सपोर्ट करेगा? टू एम्पियर। और ये मैक्सिमम करंट है। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? बोलो क्लियर है? यस क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यस क्वेश्चन नंबर है भाई साहब eight. In electrolysis of water chemistry आ चुकी है, क्यों केमिस्ट्री है ना ये, इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर आ चुका है। चलिए yes, in the electrolysis of the water name the gas collected anode and cathode. मैंने आपको बताया था टू एच टू ओ हाइड्रोलिसिस होने के बाद देता है टू एच टू प्लस कितना? ओ टू। बोलो यस और नो। हाइड्रोजन का नेचर क्या होता है? पॉजिटिव। ऑक्सीजन क्या होता है? नेगेटिव। तो ए पॉजिटिव किसके पास जाता है? एनोड के पास, बोलो हाँ। और नेगेटिव किसके पास जाता है? कैथोड के पास। तो एनोड पे कौन सी गैस? हाइड्रोजन। और कैथोड पे कौन सी गैस? ऑक्सीजन। उल्टा बोल गया क्या?
हाँ चलिए देख लेते हैं। हाँ एनोड प्लस होता है, यस। तो देखिए, हाँ, the gas collected at the cathode is hydrogen. Cathode gas कौन सी कनेक्टेड होती है? हाइड्रोजन पे। देखिए कैथोड जो हुआ करता है, कैथोड पे हाइड्रोजन चली जाती है। उल्टा बोला है मैंने यहाँ पे, एक चीज को याद, हाँ इस लॉजिक के लिए मैंने बताया था। देखिए, देखिए एच टू ओ में two H two plus O two minus, अब देखो ये माइनस है ना, तो माइनस वाला जो है प्लस को अट्रैक्ट करेगा, भाई निगेटिव वाला प्लस को जाएगा, तो ये किसकी तरफ जाएगा बोलो?
प्लस को अट्रैक्ट।
एनोड की तरफ। और ये किसकी तरफ जाएगा? कैथोड की तरफ। हाँ तो याद रखना, तो यहाँ पर जो है कैथोड पे कौन सी गैस जाएगी? हाइड्रोजन। और gas collected at anode equal to कितना?
Oxygen.
ऑक्सीजन। यस, याद रखना भाई साहब। तो name the gas connected at anode, तो बताओ एनोड पे कौन सी गई थी?
Oxygen.
ऑक्सीजन। और कैथोड पे कौन सी गई थी?
Hydrogen.
हाइड्रोजन। बिल्कुल सही है, है ना। हाँ देखिए, why the volume of the gas collected at the one electrode is double. अब भाई साहब जब आप रिएक्शन करते हो तो ध्यान से देखो, आप लेते हो टू एच टू ओ, हाँ या ना, that is equal to two H two plus कितना? ओ टू। देखो यहाँ पर इसके कितने वॉल्यूम बन रहे हैं? वन वॉल्यूम। और यहाँ पर इसके कितने वॉल्यूम बन रहे हैं? दो वॉल्यूम। मतलब हाइड्रोजन की जो मात्रा बनी है वो जो है ऑक्सीजन की क्या बनी है? जस्ट डबल बनी कि नहीं बनी है?
Double.
इसलिए हाइड्रोजन जो होगा ज्यादा होगा। और हाइड्रोजन कहां पर कलेक्ट हो रहा है? एनोड पर कि कैथोड पर?
Cathode पे।
कैथोड पर। इसलिए कैथोड पर जो कलेक्टेड गैस होगी, है ना, वन इलेक्ट्रोड लिखा है इसने, बताया नहीं जानबूझ करके, तो इसलिए कैथोड पर जो होगी वो ज्यादा होगी और जो एनोड पे होगी वो क्या होगी? कम होगी। यस देख लो। हाँ, the gas which is collected double in volume during the electrolysis of the water in hydrogen, this is because the water contains two part of the hydrogen and compared to the one part of the oxygen.
Two molecules of
Yes, तो यस यस यस, ठीक है बेटा, टू एटम्स। अगर आप वाटर की बात करोगे बेटा एच टू ओ, तो दो एटम होते हैं, है ना। अब बट वॉल्यूम वाइज की बात करा जाओ तो two H two O volume के हिसाब से टू मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जो ब्रेक करने पर देता है, that is equal to two molecule of hydrogen plus one molecule of oxygen.
तो यहाँ
इसलिए मात्रा में कौन ज्यादा मिल रही है? हाइड्रोजन। समझ में आ गया कि नहीं आया? बोलो क्लियर? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलो अगला, what would happen when dilute S two S two S O four not added to the water. अरे भैया अगर एच टू एस ओ फोर को पानी में ऐड नहीं करोगे तो पानी के अंदर आयनाइजेशन का नेचर प्रोड्यूस नहीं होगा, क्योंकि जो प्योर वाटर होता है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हुआ करता है, उसको आयनाइज कर पाना नामुमकिन है। इसलिए हम लोग थोड़ा सा क्या मिलाते हैं? एसिड मिलाते हैं। बोलो यस और no. Pure water is a bad conductor of electricity. By adding drop of the sulfuric acid, we can make it as a good conductor of the electricity. बोलो आ गया समझ में ना? तो बताओ प्योर पानी में इलेक्ट्रिसिटी जाएगी कि एसिड मिले हुए पानी में?
एसिड मिले हुए।
क्या बात है भाई साहब, प्योर वाटर में नहीं जाएगी बेटा, टैप वाटर में जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन, हाँ नल का वाटर यानी कि टैप वाटर, थोड़े से सॉल्ट उसमें नेचुरली प्रेजेंट हुआ करते हैं। चलिए अगला question, difference between the arrangement of the element Mendeleev periodic table and modern periodic table. तो भाई साहब ये सिलेबस से आपका हट चुका है, मेंडलीव पीरियोडिक टेबल एंड एंड आपका जो है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, यहाँ से ये चैप्टर इस वर्ष नहीं आ रहा तो इसको अपन नहीं पढ़ेंगे। Tata bye bye. Question number 10, explain the ways in which glucose is broken down into absence of oxygen. Absence of ऑक्सीजन की एब्सेंस में ग्लूकोज किस तरीके से ब्रेक हुआ करता है? यार एक एक टर्म होता है, एक ऑक्सीजन के साथ और एक ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और एक ऑक्सीजन के साथ, कुछ ऐसा टर्म होता है शायद, एक ऑक्सीजन के साथ में एक ऑक्सीजन की अनप्रेजेंस में।
माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट ऐसे ऐसे तो नाम है
चलो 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 इधर देखो, चलो चलो, हाँ यार याद आ गया, उसको एनारोबिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
हाँ
हाँ एरोबिक एंड एनारोबिक ब्रेक। जब एनारोबिक होता तो ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होती है।
एब्सेंस ऑफ
माइटोकॉन्ड्रिया
हाँ यस यस जो भी है, हाँ यस। तो there are two ways to anaerobic breakdown. हाँ anaerobic breakdown of the glucose है ना। चलिए इसको पढ़ लीजिए, जो भी लिखा है, आपको एक मिनट का मैं टाइम दे रहा हूँ, जल्दी से पढ़ लीजिए। ये वाला पहला वाला पार्ट यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ तक गया हुआ है, है ना, इसको जल्दी से पढ़ लीजिए प्लीज। अगला क्वेश्चन देखिए भाई साहब, बढ़िया क्वेश्चन है यार ये तो बड़े बड़े लोगों को, मतलब हम जैसे छोटे छोटे लोगों को भी याद हो जाता है जिनको बायो नहीं आती है। List three differences between arteries and veins. Veins और आर्टरीज के बीच में जो है थ्री डिफरेंसेस आपको फाइंड करने हैं। Arteries carries blood away from the heart but veins carry blood towards the heart. Arteries are thick walled where the veins are the thin walled. Walls are absent in absent in arteries while walls are present in veins to ensure that blood flow in the one direction only. तो ये तीनों डिफरेंस पता है आप लोग को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला एक्सपेरिमेंट मेंडल वाला दिख रहा है। How do Mendel experiment show that traits may be dominant और रिसेसिव। शो करिए कि बताइए कि मेंडल के एक्सपेरिमेंट में किस तरीके से जो ट्रेट्स होते हैं वो डोमिनेंट या रिसेसिव होते हैं। जल्दी से बच्चों मेरे एक मिनट लीजिए और जल्दी से इसको पूरा पढ़ डालिए। डॉट ट्रेट्स के बारे में बात की गई है कि किस तरीके से पता चलता है कि जो ट्रेट्स होते हैं वो डोमिनेंट होते हैं या रिसेसिव हुआ करते हैं। इसको प्लीज जल्दी से पढ़ डालो। चलो पढ़ो इसको। चलिए तो ये वाला भी प्रॉब्लम हो चुका है। अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 यहाँ पर हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 12 को करने के लिए ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है, इसको ले इसलिए मैं थोड़ा साइड में लेके चलूंगा क्वेश्चन नंबर 12 को दो पार्ट में। पहले ओके एक ही पार्ट है, चलो कोई ना कर देते हैं पहला, पहला क्वेश्चन। ये देखिए भाई क्या कह रहा है question number 12। Rohit focus the image of a candle flame on the white screen using a convex lens. तो भाई साहब रोहित के पास में एक कॉन्वेक्स लेंस है, है ना। ये देखो रोहित के पास में क्या है, कॉन्वेक्स लेंस है, ये इसकी एक्सेस गई हुई है। भाई साहब ने यहाँ पर कोई कैंडल रख रखी है, ओके। अब ये कैंडल को जो है, कैंडल की इमेज को स्क्रीन पर, अब भैया स्क्रीन है मतलब रियल इमेज है, स्क्रीन है मतलब रियल इमेज है, तो रियल इमेज में ऐसे कुछ चली गई, यहाँ पे इसकी फाइनली मान लो उल्टी इमेज इसकी बन रही है स्क्रीन पे। बोलो ऐसा नो, ऐसा कुछ हो रहा है, है ना। कह रहा पोजीशन ऑफ द कैंडल 26, मतलब भाई साहब u इक्वल टू बोलो कितना, माइनस का 26 है। Position of the convex lens equal to 50 centimetre, ये क्या हो गया भाई, कैंडल की position, position of the convex lens, candle की पोजीशन 26 है, position of the convex lens 50 है, पोजीशन ऑफ द स्क्रीन, uh, 74 है। वेट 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 करो थोड़ा सा, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। पोजीशन ऑफ द कैंडल इतनी दी गई है, position of the convex lens 50 centimetre दी गई है, Position of the screen equals to 74 centimetre. Wait wait wait, देखिए अब आपको बच्चों लग रहा होगा यार कितना कंफ्यूजन है, ये कह रहा कैंडल 26 पे रखी है और लेंस 50 पे रखा है। तो बच्चों इसने क्या कर रखा है, इसने मैथ वाली कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज कर रखा है। अब इसका, इसका फंडा समझो, इसने क्या ले रखा है, ये एक्स एक्सेस ले रखा है वाई, यहाँ पे इसने लिखा है जीरो कॉमा जीरो, बोलो यस और नो, ये जीरो कॉमा जीरो। अब कैंडल को रख दिया इसने जीरो की तुलना में 26 पे, मतलब यहाँ पे 26 है अगर, तो यहाँ पे इसने कैंडल रख दी, बोलो यस और नो। और 26 के आगे जीरो से ही ट्रेवल किया कितना, 50, कितना ट्रेवल किया है, 50 पे लेंस रख दिया, देख रहे हो। हाँ, तो जब ये 26 है और ये 50 है तो यहाँ से इसकी दूरी बोलो कितनी, 24 हुई कि नहीं हुई, मतलब आपका जो यू बनेगा वो कितना बनेगा, 24 बनेगा, बोलो यस और नो। हाँ क्लियर हो गया। अब पोजीशन स्क्रीन की, ये position of the convex lens, अब स्क्रीन की पोजीशन बोल रहा है 74 पे बच्चों, देखो 74, स्क्रीन की पोजीशन क्या बोल रहा है 74, तो 74 कहां से, यहां से जीरो से 74, मतलब इधर की तरफ 74 स्क्रीन बन रही है। तो भैया 50 से 74 कितना हुआ, 24 तो हुआ कि नहीं हुआ, यस और नो। मतलब इधर भी ऑब्जेक्ट आपका कितने पे रखा है 24 पे, और इधर भी ऑब्जेक्ट आपका रखा है कितने पे, 24 पे, मतलब पक्का ये क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर, क्योंकि आपको पता है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जो चीज रखी जाती है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बना करती है, उतनी दूर पे। 26 कहाँ है भाई साहब, 74 24 हुआ ना, ये 26 तो जीरो से डिस्टेंस है ना बेटा मेरे, 26 यहां से डिस्टेंस है, बट लेंस की और इधर ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस 24 हुई ना, क्योंकि 50 में से 26 माइनस हुआ तो कितना बचा, 24।
पचास में से?
देखिए 50 आपका यहां जो है, इधर से ये 50 यहां तक है, बोलिए ऐसा नो, और यहां से ये कितना है बेटा 26 है, बोलिए ऐसा नो। तो 50 में से 26 माइनस हुआ तो 24 बच गया कि नहीं बचे वाला, बस तो ये आपको 24 दिया गया।
यस सर।
चलिए खैर आपका क्वेश्चन कह रहा what is the focal length of the lens, कह रहा कि focal length of the lens बताइए। देखिए focal length of the lens बिल्कुल सही बात है, 12 बचेगी है ना, 12 बन जाएगी यहाँ पे। What where will be the image formed है ना, if he shift the candle toward the lens at a position of 38 centimetre. कह रहा कि बताइए अगर लेंस को 38 पे शिफ्ट कर दिया जाए, बेटा ध्यान से देखना, अगर तुम लेंस को 38 पे शिफ्ट कर दोगे तो यहां से ले करके आप इसको अगर 38 पे आ जाते हो तो 26 में आपने 38 बढ़ाने के लिए कितना कर दिया, 12 और बढ़ा दिया, बोलिए 12 और बढ़ा दिया ना, तो मतलब ये इसके फोकस पे आ जाएगा। कहां पे आ जाएगा, फोकस पे। अरे भाई 26 पे है, 26 से आपको कह रहा है कि शिफ्ट करके इसको कर दो कितना, 38, कितना कर दो 38। तो भैया 12 ही तो बढ़ाओगे ना, तभी तो 38 हो जाएगा, और 38 करोगे 12 कर दोगे तो 12 इधर पे आ जाएगा, बोलो हाँ है ना, क्लियर हुआ ना। मतलब आप इसको 12 आगे पे ले आओगे, इधर 12 ले आओगे, नहीं नहीं नहीं, उससे निकलेगा, आपके फॉर्मूले से निकलेगा। किससे निकलेगा, फॉर्मूले से। चलिए इसको कर लेते हैं, दूसरा पार्ट ये हो गया। तीसरा, draw a ray diagram to show the formation of the image in case 2 as shade above, मतलब केस 2 में इमेज की डायग्राम की बतानी है। चलिए तो अब सारे के सारे इसके डायग्राम्स हम बना लेते हैं, देख लेते हैं कैसा बनेगा। देखिए सबसे पहले आपको 24 26 24 मैंने निकाल के बता दिया, बोलो यस और नो। यहां से फोकस आपने निकाल लिया, आपने कह दिया 12, हाँ या ना। और जब ध्यान दो भाई साहब, जब आपका फोकस 12 है और जब आप इसको खसका करके लाए थे तो 26 ये 12 पर ही तो पहुंच गया था ऑब्जेक्ट, यस और नो।
हाँ, और फोकस में अगर पहुँच जाएगा तो ऑब्जेक्ट कहाँ पे बनेगा? इन्फिनिट। इमेज जो बनेगी कहाँ पे बनेगी? इन्फिनिट। क्योंकि देखो जब आपने खिसकाया था 38 पे खिसका दिया था तो 12 पे बन जाएगा, और 12 पे मतलब फोकस पे बन जाएगा, तो फोकस से चलने वाली रेस कैसी होती हैं? पैरेलल। तो इनका इमेज कहाँ पे बनता है? इन्फिनिटी पर बनता है। बोलो क्लियर हो गया? यस। तो ये देखिए इसका डायग्राम है, आ गया समझ में ना? ये इसका डायग्राम है, इस तरीके से बन गया। बढ़िया क्वेश्चन है भाई, देखो कंफ्यूज करने की पूरी पूरी कोशिश। यहाँ पे इसने मैथ्स लगा दी है, क्या लगा दी है? मैथ्स लगा दी। नहीं बच्चे खुद देख के घूम गए कि भैया ऑब्जेक्ट रखा है 26 पे और लेंस रखा है 50 पे, है ना? बोलो क्लियर है? डन ना? चलो डन, आगे बढ़ते हैं।
ये तो वैसे ही
चलिए देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन। तो पिछला क्वेश्चन जो था ऑप्टिक्स का था, बहुत टफ क्वेश्चन था, टफ नहीं था, थोड़ा ट्रिकी था, बन गया आप लोगों से। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये तो भाई मेरे को बहुत प्यारा लगता है क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा भाई साहब, देखिए pH has a great importance in our daily life. pH का आपकी डेली लाइफ में बहुत ही गजब का योगदान है। Explain by giving the three example, तीन एग्जांपल आप दीजिए भाई साहब। तो एक्वाटिक लाइफ में यूज है, आपके दांतों में यूज है, आपके डाइजेस्ट सिस्टम में यूज है, सेल्फ डिफेंस प्लांट करते हैं उनमें सब में यूज है। आइए देख लेते हैं थोड़ा सा इसका आंसर क्या कह रहा है। यस, पहला पॉइंट देखिए, plant and animal pH sensitive living और living organism can survive only the narrow range of the pH change. मतलब कि एक फिक्स पीएच चेंज की रेट हुआ करती है, उसके बीच में ही प्लांट जिंदा रहते हैं। अगर बहुत ज्यादा पीएच चेंज हो जाएगा उनके ब्लड का तो वो मर जाएँगे। pH of the soil important for the plant growth. Particular type की सॉइल जो होती है पर्टिकुलर टाइप की क्रॉप्स को सपोर्ट करती है प्लांट को ग्रोथ करने में। एक बहुत खट्टी सॉइल नहीं होनी चाहिए, बहुत ज्यादा बेसिक सॉइल नहीं होनी चाहिए। इस plant require specific pH range for their healthy growth. Yes और नो? यस। देखते हैं जब आप पीएच वगैरह बिगड़ जाता है तो खेत में किसान वगैरह क्या डालते हैं? चूना डालते हैं। क्या डालते हैं? चूना वगैरह डालते हैं। पीएच ऑफ our digestive system, तो आप जानते हो भाई साहब आपके डाइजेस्टिव सिस्टम का पीएच बिगड़ा, आपने तुरंत कहा इनो, काम शुरू सिर्फ छह सेकंड में। Our stomach produces hydrochloric acid that helps in the digestion of the food. मगर कुछ लोग जो बहुत ज्यादा भर भर के खाना खा लेते हैं, during indigestion the stomach produces too much acid, बहुत ज्यादा एसिड प्रोड्यूस कर देता है, जिस that can cause pain, that cause pain and irritation. समझ गए? तो जितना ज्यादा आप खाना खाते हो उसके हिसाब से आपका एचसीएल बनता है, और जब आप ज्यादा खाना खा लेते हैं जरूरत से ज़्यादा ऑयली फूड तो एचसीएल ज़्यादा बन जाता है, आपको एसिडिटी हो जाती है। चलिए अब बात करते हैं भाई दांतों की। Change in the pH, change in the pH cause tooth decay. Tooth है हाँ भाई साहब, अगर आपके दांतों का पीएच 5.5 से कम हो जाएगा तो आपके दांत कोरोडेड होना शुरू हो जाएँगे।
डीके
ओके, कब? जब आपके दांतों का पीएच 5.5 से कम हो जाता है। इसलिए दांतों में एसिडिक बिहेवियर ज़्यादा होने के कारण आप बेसिक सॉल्ट्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, खासकर आप टूथपेस्ट में जिसमें बेस मिला होता है magnesium hydroxide MgOH whole twice. इसी बात पे क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? बिल्कुल, बहुत सारे नमक है भाई, है ना। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Self defence by plants and animals through the chemical warfare. आपने देखे होंगे कुछ कीड़े बहुत ही गंदी स्मेल, जैसे बरसात वाले कीड़े आते हैं, हम्म, साइफन के कीड़े बहुत गंदी स्मेल देते हैं वो। यस और नो? एक्चुअली वो क्या उनका केमिकल वॉरफेयर है। क्या है उनका केमिकल वॉरफेयर? समझ गया ना। Being sting leaves a chemical substance that can spawn and जैसे that cause pain. जो आपकी मधुमक्खी होती है वो एक केमिकल छोड़ती है, है ना। हाँ, बी स्टिंग जो होता है वो उसमें जो स्टिंग होता है उसमें क्या लगा होता है, एक प्रकार का एसिड लगा होता है, मिथेनोइक एसिड आप जानते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा पेन देता है। अप्लाइंग अ माइल्ड बेस, हल्का बेस लगाने पे या बेकिंग सोडा लगाने पे स्टंग एरिया प्रोवाइड रिलीफ। बोलो क्लियर है? यस भाई साहब। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन लगा है मेरे को, ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल आना चाहिए, बच्चों से भी बनता है और मजा भी आता है बच्चों को लिखने में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A compound which is prepared from the gypsum has a property of hardening when mixed with a proper quantity of water. Identify the compound, write its chemical formula, calcium sulphate hemihydrate. Yes, write the chemical equation for the preparation, mention any one use of the compound. भाई साहब घरों को सजाने के लिए, हड्डियों को जोड़ने के लिए। Yes, the name of the compound is plaster of Paris, its chemical formula is, याद कर लो बच्चों, calcium sulphate hemihydrate dot half H two O.
ये S O four dot
बनता कैसे बेटा? Calcium sulphate dot two S two S को जिप्सम बोलते हैं। जिप्सम को अगर मैं सुखा देता हूँ, क्या कर देता हूँ?
कुछ मात्रा
सुखा देता हूँ। यस, तो देखिए यहाँ पे C S O four dot H two O half H two O बन जाता है और डेढ़ मॉलिक्यूल पानी one and half H two O बाहर निकल जाता है, तो इससे बन जाता है आपका plaster of Paris. It is use in the hospital mainly as the plaster of supporting, plaster for supporting fractured bone in the right position. बोलो क्लियर हो गया? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 डन हो चुका। Question number 15, our government launches campaign to provide information about the AIDS prevention, testing and treatment of the, uh, putting poster, conducting radio shows and using other agencies of the advertisement. To which category of disease AIDS belong? AIDS किस कैटेगरी को बिलोंग करता है? नेम द कॉजेस ऑर्गेनिज्म, समझ गए ना? नेम द कॉजेव ऑर्गेनिज्म, इसको ऑर्गेनिज्म कौन सा प्रोड्यूस, कौन सा ऑर्गेनिज्म इसको क्रिएट करता है। दूसरा, which kind of the value is government uh, trying to develop by the in the citizens by conducting the above kind of program. Value based question, किस तरीके की वैल्यूज गवर्नमेंट डेवलप करती है? ओए फॉसिल्स वाला छोड़ दिया क्या मैंने? क्वेश्चन नंबर 14, ओके क्वेश्चन नंबर 14 छोड़ दिया है, मगर अब 15 कर दिया तो 15 पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद 14 पढ़ेंगे। यस, तो देखिए जो आपका है, जो एड्स होता है वो वायरल है, मतलब एक इंसान से दूसरे स्थान तक फैल सकता है, and sexually transmitted disease STDs है। Okay, it causes by the organism human immunodeficiency virus, yes, है ना, एचआईवी से ये फैलता है। और ये, ये गवर्नमेंट क्या वैल्यू शो करती है? Sensitivity and awareness among the citizen towards leading a healthy fit life. Yes और नो? चलिए तो ये हो गया बच्चों दूसरा वाला। अब इसका छूट गया था जो पहला वाला पार्ट पढ़ देता हूँ। What are fossils considered important, sorry what नहीं वाई है, why are fossil considered important in study of evolution. Okay, explain two ways by which age of fossils can be estimated. आपको बताना है कि मेथड बताना है कि आपको फॉसिल्स की एज अपन को यहाँ पे फाइंड कर सके। Fossils provide evidence for the favor of evolution. They establish evolutionary relationship by providing missing links. Age of the fossils can be determined by the following ways. Number one, relative method. Fossils found closer to the surface are more recent than the deeper in the layer by detecting the ratios of different isotope in the same element or, uh, in the Fossil of the same element in the fossil material. चलिए ये खत्म, ये चैप्टर रिमूव हो चुका है तो ज़्यादा इस पर हम ज़्यादा जोर नहीं देंगे। सीधे आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 16 पे। हम्म चलिए 16 पे question number 16, with the help of the level circuit diagram describe an activity to illustrate the pattern of the magnetic field lines around the straight carrying current carrying wire. मतलब ओरस्टेड का एक्सपेरिमेंट हमको यहाँ पे शो करना है। हैंस क्रिश्चियन ओरस्टेड जिसने मैग्नेटिक फील्ड ऑफ करंट की खोज की थी। Name the rule that is used to find the direction of the magnetic field round the current carrying wire. तो भाई साहब कौन सा होता है? Right hand thumb rule, right hand thumb rule. Is there a similar magnetic field produced around a thin beam of moving alpha particle and neutrons? Justify your answer. बताना है क्या अल्फा पार्टिकल में और न्यूट्रॉन्स में क्या सेम मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा? ये क्वेश्चन दे दिया भाई साहब ने हॉट्स। समझ गए ना, थोड़ा सा दिमाग जो लगा के बच्चे पढ़े हैं। अल्फा पार्टिकल बेटा चार्ज पार्टिकल होता है, क्या होता है? अब जब चार्ज पार्टिकल या इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मूव करते हैं तो करंट जनरेट होगी, तो उसमें तो सेम फील्ड जनरेट होगा। बट मेरे बच्चों न्यूट्रॉन जो होता है न्यूट्रल होता है, न्यूट्रॉन से कोई भी किसी प्रकार का मैग्नेटिक फील्ड जनरेट नहीं होगा। हाँ प्रोटॉन होता तो आंसर हाँ था, इलेक्ट्रॉन होता आंसर हाँ था, अल्फा पार्टिकल आंसर हाँ, बीटा पार्टिकल आंसर हाँ, बट न्यूट्रॉन में आंसर ना, क्योंकि न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है, उसमें किसी प्रकार का चार्ज नहीं होता है। आइए देखते हैं, सबसे पहले एक्सपेरिमेंट का सेटअप बनाते हैं। Take a battery of 12 metre, variable resistance ये ले लीजिए, ओके, ये एमीटर लगा दिया सीरीज में, ये की लगा दी है, हाँ वेरिएबल रेजिस्टेंस और रिहोस्टेड एमीटर 0 से लेके 5 एम्पियर की ताकत तक का, ए प्लग की and long straight thick copper wire, insert the thick wire through the centre normal to the plane rectangular cardboard. ये ले लिया है एक रेक्टेंगुलर कार्डबोर्ड और इसमें से ये तार खींच दी है बीच में से, बोलो यस और नो। ये प्लस है और ये क्या है माइनस, करंट की डायरेक्शन प्लस से लेके माइनस। जैसे ही स्विच ऑन किया और इसके ऊपर क्या कर देंगे, प्लग की and thick copper wire, insert the thick wire to the, uh, through the center normal to the plane of the rectangular cardboard. Take a take care of the cardboard is fixed and does not slip up and down. तो इसको किसी चीज से आप जो है यहाँ पे फिक्स कर देना, तार वार से बांध देना जिससे कि गिरे ना ये, है ना। हाँ ठीक है। Connect the copper wire vertically point X and Y, X और वाई के बीच में कॉपर वायर को कनेक्ट कर दो। As shown in the figure, series battery लगा दी है, प्लग की लगा दी है, स्प्रिंकल आयरन, आयरन की यहाँ पे स्प्रिंकल्स कर दो, डस्ट डाल दो आयरन की, और इसके बाद कनेक्शन को ऑन करने के बाद हाथ से ठक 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 यूनिफॉर्मली इस पे क्या करो, टैप करो, ठीक है ना। क्या करा आपने, इसको टैप करा। और ओके, थोड़ी देर बाद आप पैटर्न देखिए, observe the pattern of the iron filings, it is observe that the iron filings align themselves showing in the pattern of the concentric, ये वर्ड लिखना भैया, concentric circle around the copper wire, this represent the magnetic field lines. Yes, कौन सा रूल यूज होता है, राइट हैंड थंब रूल। और दूसरी बात करते हैं पार्टिकल के बारे में। अल्फा पार्टिकल क्या करेगा, करंट प्रोड्यूस करता है क्योंकि वो चार्ज रखता है अपने अंदर, so it produce in the current in the direction of motion, so ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और वही कंसेंट्रिक लाइंस की फॉर्म में इसकी भी लाइन बनती जाएंगी। बट न्यूट्रॉन ना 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 ना, न्यूट्रॉन में लिखा है ना, so neutron being electrically neutral, so इसलिए किसी कोई प्रकार की करंट प्रोड्यूस नहीं करेगा। बोलो आ गया समझ में, बहुत शानदार। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17।
You are given a ball, you are given a ball stick model of the six carbon atom of 14 hydrogen atom. Okay, याद हो मैंने आप लोगों को केमिस्ट्री में दिखाया था, कार्बन के मॉडल दिखाए थे, काली काली कलर की कार्बन की बॉल थी, एक डंडे हुआ करते उनको बॉन्ड्स बोलते थे, और नीली पीली कलर की क्या थी, हाइड्रोजन की बॉल। याद आया? Yes, sufficient number of sticks, आपको नंबर ऑफ स्टिक भी आपको सफिशिएंट दी गई है। How many ways can join the model of the six carbon atom, 14 hydrogen atom form different molecule of the six C six H fourteen. Question में कहीं भी नाम नहीं है पूछा गया, मगर दिमाग लगाओ ये आपसे क्या पूछ रहा है, ये आपसे पूछ क्या रहा है ये बताओ।
बना
अरे भैया आपसे आइसोमर्स पूछ रहा है।
डिफरेंट टाइप
हाँ, डिफरेंट टाइप से बॉन्डिंग कितने तरीके से की जा सकती है, आपसे आइसोमर पूछ रहा है किसके, सी सिक्स एच फोर्टीन के। तो इसका एक काम करो बेटा, सी सिक्स एच फोर्टीन के आइसोमर्स आपसे पूछा जा रहा है। कहाँ गया भाई कर्सर, ये है। तो सी सिक्स एच फोर्टीन के आइसोमर्स जानने के लिए एक काम करो, देखो मैंने बताया था तरीका, एक दो तीन चार पाँच और कितना छः, अभी तो पाँच ही हुए, ये हो गया छः। बोलो हाँ या ना, हाइड्रोजन तो लगा लोगे, बोलो यस और नो। अब इसके बाद एक दो, यहाँ पे बोलो कितना आ गया तीन, यहाँ चार, ये पाँच और ये कितना छः। दूसरा देखो, अगला देखो एक, ठीक है ना, दो, और यहाँ पे कितना तीन, यहाँ पे कितना चार, यहाँ पे कितना पाँच और यहाँ पे कितना छः। बोलो क्लियर है ना, एनी प्रॉब्लम, एनी प्रॉब्लम? ये बन गया है। अब इसके बाद देखिए एक दो, ये हो गया तीन, ये हो गया कितना चार, ये हो गया पाँच और ये हो गया कितना छः। बोलो यस और नो। तो मेरे सामने कितने बन गए हैं, एक दो तीन और चार। चार तो मैंने यही बना लिए हैं, हो सकता है और बन जाए, है ना, देखते हैं शायद और बन जाए।
दो बन।
सोल्यूशन में देख लेते हैं कितने कितने बनेंगे टोटल। लियो भाई साहब, टोटल बन रहे हैं पाँच। कितने बन रहे हैं, पाँच। तो देख लो, एक तो सबसे पहले नॉर्मल बना दिए, बोलो यस और नो। अब मतलब अगर मेरी भाषा में देखो तो सी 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 सी, बोलो यहाँ है ना, छह कार्बन हो गए। अब इसके बाद अगला देखो, एक कार्बन यहाँ, एक नीचे जोड़ दिया, एक दो तीन चार पाँच, बोलो कितना अगला छह। अरे हाइड्रोजन जोड़ लोगे ना यार, तो डर किस बात का यार।
यस सर।
अब देखो बेटा यहाँ पे कार्बन दूसरे नंबर पे है, ये एक है, ये कितने पे है, दो पे। इसको मैं आगे भगा के तीसरे पे जोड़ सकता हूँ। तो एक दो तीन, बताता हूँ बेटा, तीन हो गया, चार पाँच छः। अब जैसा कि भाई ने कहा कि सर चौथे पे जोड़ो, किसने कहा चौथे पे। अगर यहाँ पर आप इसको हटा के चौथे पे जोड़ते हो तो इधर से काउंट करो तो एक दो तीन ही तो होगा, यस और नो। मतलब इस कोने से तीन और इस कोने से तीन ही तो पड़ जाएगा, तो बात तो एक ही हो गई ना। तो इसलिए तीन आइसोमर ये बन गए। बोलो एक बन गया, दो, ये बन गया तीन, बोलो यस और नो, हाँ या ना। अब ये तो मैंने आपको पहले ही करके बता दिया था, क्या करके बताया था, एक दो तीन चार, बोलो हाँ, पाँच और एक कितना छह, बोलो यस और नो। और फिर एक एक दो तीन चार पाँच छह, बोलो क्लियर है। तो ये सारे के सारे क्या बन गए, आइसोमर्स बन गए। हाइड्रोजन जोड़ लोगे कि मैं जोड़ के बताऊं? जोड़ लेंगे ना हाइड्रोजन, सब में तीन दो तीन दो जितना लगना लग जाए उतना कर दो। जैसे ये हाइड्रोजन है, इसके तीन खाली है, एक भरा हुआ है, तो बोलो कितने आएंगे, तीन। इसका एक दो तीन भरा हुआ है तो कितना आएगा, एक। तो ये देखो सी एच आ गया, बोलो यस और नो। इसके तीनों खाली है तो कितना आएगा, तीन आएगा। इसके में कितना आएगा, तीन आएगा। बोलो क्लियर है कि नहीं है क्लियर, बोलो बन जाएगा ना।
सर एक यहाँ लगा दे तो इसके ऊपर लगा दे तो।
हाँ क्या बेटा, कैसे? चलो बताओ, कैसे कह रहे हो भाई, कैसे लगा देते? एक, दो, तीन, कहाँ लगाऊँ इसके ऊपर?
एक ऊपर इसके नीचे इसके एक बगल में इसके।
इसके ऊपर लग गया एक एक नीचे लग गया, एक इसके बगल में।
एक नीचे इसी के नीचे।
अच्छा नीचे ये।
हाँ।
अच्छा बेटा देखो, चाहे तुम ये कहो, चाहे तुम ये कहो, सी सी, एक ही चीज़ होती है।
अच्छा।
समझ में आ गया ना?
हम्म।
ब्रांच नहीं है, ये तो सीधा रास्ता है ना, ऐसे भी जाओगे तो सीधा ही है।
और लास्ट वाले में लगाते भी नहीं।
नहीं, आप लास्ट वाले में लगाओगे तो भी वो सीधा रास्ता ही माना जाएगा। जैसे आपने कहा सी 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 और आप कहोगे ये,
हाँ मतलब इसमें तो नहीं लगाते।
पहले में लगा
तो बेटा ये एक ही चीज़ है, ये स्ट्रेट चेन ही मानी जाएगी। समझ गए ना? ये स्ट्रेट चेन ही है।
यस।
क्लियर हो गया?
हाँ।
लगातार है, ब्रांच नहीं है बेटा, रास्ते ही में तो है ये।
हाँ।
बोलो यस और नो।
यस सर।
ब्रांच तब होती जब यहाँ से फूटती तो आपके सामने दो रास्ते मिलती, या तो यहाँ जाओ या तो यहाँ जाओ, ब्रांच नहीं।
यहाँ जाओ।
तो टोटल बेटा कितने आइसोटोप हो गए? पाँच। कितने हो गए?
हाँ।
पाँच। तो बेटा मैं कहूँगा इसकी प्रैक्टिस जरूर कर लेना, अगर ये आ गया तो पक्का परेशान कर देगा आपको, इसकी प्रैक्टिस तो जरूर करके जाना पड़ेगा।
दो बार हल कर दूँ बोल।
यस, तो वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, इसको करके जाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन में भी आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा। देखिए क्वेश्चन है अगला question, draw the structural formulae of the all possible isomers compound with the molecular formula C three H six O. क्या बनाना है बेटा? आइसोमर। क्या बनाना है?
आइसोमर।
आइसोमर। तो आइसोमर आपको पता है, है ना, and also give their electron dot. तो आइसोमर आपको पता है सेम कंपाउंड के ऐसे जिनके चेन्स क्या होती हैं, अलग अलग होती हैं, समझ गए, जिनका अरेंजमेंट क्या होता है अलग अलग होता है, मगर मॉलिक्यूलर फार्मूला एक ही होता है। यस और नो?
कैसे बनेंगे?
अरे आपने भाई आज जो आपने ऊपर बनाया वही आइसोमर्स ही थे वो।
सर इसमें थ्री है ना, गड़बड़ हो जाएगी।
हाँ तो देखते हैं ना क्या क्या गड़बड़ हो जाएगी, किसमें थ्री है?
इसमें थ्री है ना, थ्री।
अरे तो ठीक है ना, सी थ्री दिख रहा आपको, एक्चुअली है वो क्या C two H five O H है।
अच्छा ऐसा कुछ है
क्या है वो? C two H five O H है, ये इथेनॉल है, देख लो गिन लो, बोलो कार्बन कितने हैं?
क्या?
अच्छा नहीं होगा, C three C two H five O H नहीं हुआ बेटा, C two H five C H O है, देख लो अब गिन लो, कार्बन कितने हैं बेटा?
नहीं है वो।
दो एक तीन, हाइड्रोजन कितने हो गए बोलो?
दो तीन छः
बनाने में दिक्कत
छह, और ऑक्सीजन कितना हो गया? एक, है ना, ये नहीं है बेटा, ये है। बोलो क्लियर हो गया? अब बनाना दिखाता हूं मैं आपको, अब मैं इसको बनाना दिखाता हूं। तो इसके आइसोमर बनाने हैं, क्या बनाने हैं आपको इसके?
आइसोमर।
आइसोमर। देखो कितने आइसोमर बनेंगे, चलो मैं थोड़ी सी मदद कर देता हूं। क्वेश्चन में क्या है, C three H six O है ना, ये लो लेके चलता हूं मैं, C three H six O बेटा यही है ना।
हम्म।
तो देखो पहले सबसे पहले क्या बनेगा, C two H five C H O, बोलो होता है कि नहीं होता है? गिन लो, पूरे हैं कि नहीं है? पूरे हैं, बोलो है।
यस।
चलो अगला देखो बेटा, मैं लिखूं सी एच थ्री, एक लिखूं सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री, बोलो बोलो कार्बन कितने हैं? एक दो तीन, हाइड्रोजन कितने हैं?
तीन छः
तीन और तीन, ऑक्सीजन कितने हैं? बोलो यही है दोनों की नहीं है?
हम्म।
यही है।
हाँ तो आइसोमर है कि नहीं है?
है
हाँ अब ये कौन सा है? एल्डिहाइड है, ये क्या है? और ये कौन सा है?
एल्डिहाइड।
कीटोन। ये कौन सा है? कीटोन। तो दो आइसोमर आपके बन रहे हैं जहां तक मेरी नजर में। एक तो आपके पास में बन रहा है एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड का नाम क्या होगा बेटा? नाम गिन लो, कितने कार्बन है? एक दो तीन, तीन कार्बन में लगता अल, क्या होता है? अल, तो बन गया प्रोपेनल। क्या बन गया?
प्रोपेनल।
प्रोपेनल, बोलो बन जाएगा। अच्छा अब इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर देख लो बेटा, कार्बन में तीन हाइड्रोजन, तो एक दो और क्या तीन, फिर यहां कार्बन लगा, बोलो यस, दो हाइड्रोजन, एक, दो।
टू
और इसके बाद देखो बेटा ये कार्ब किसके बाद में? सी है, एक सी लगा है, बोलो यस और नो। एक बॉन्ड से हाइड्रोजन है और दो बॉन्ड से ऑक्सीजन है, बोलो यस और नो। अब ये देखो बेटा, ये अगर तुमने बना लिया इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर तो तुम्हारे सारे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर क्लियर हो जाएँगे। ये बहुत ही मस्त वाला इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है, कोई मेरे ख्याल से दिक्कत होनी चाहिए। कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन देख लो, एक, दो, तीन, चार, बोलो यस और नो। अब इधर पे तीन हाइड्रोजन देखो, ये बूंदी बूंदी वाले हाइड्रोजन शेयर कर गए, बोलो हो गए। बट एक इलेक्ट्रॉन ये कार्बन का ये वाला है और इस वाले का ये वाला है, बोलो यस। अब इस कार्बन का देखो एक क्रॉस, ये डॉट हाइड्रोजन का क्रॉस डॉट है ना, और ये वाले कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर भी कार्बन का देखो, यहाँ पर इस कार्बन के साथ यहाँ पर कितने बॉन्ड बनेंगे, यहाँ पर इस कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड, क्या बनेंगे, सिंगल बॉन्ड। एक्चुअली क्या था, ये क्रॉस और ये क्रॉस यहाँ रहता तो आपको दिखाई देता है ना। जैसे यहाँ पर देखो ये सिंगल, ये क्या है सिंगल, ये भी क्या है सिंगल, ये भी क्या है, ये भी क्या है, अच्छा ये भी क्या बनेगा, अच्छा वो ऐसा ऐसा होता तो आपको मजा आता देख लगाने में सिंगल, वो ऊपर नीचे हो गया तो आप कंफ्यूज हो गए, बोलो यस और नो, बोलो बन जाएगा ना। अच्छा ये भी क्या है सिंगल, बट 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 देखो भाई ये क्या बनेंगे डबल, क्योंकि ऑक्सीजन दो पेयर्स दे रहा है शेयरिंग के लिए, बोलो यस और नो। हाँ, और बाकी ऊपर वाले बैठे रहने दो, बोलो बन जाएगा ना। ये बन गया प्रोपेनॉल, क्या बन गया प्रोपेनॉल। अगला मैंने कीटोन बनाया था, बोलो हाँ, तो कीटोन में कितने कार्बन है, एक दो तीन, तो कीटोन का क्या रूल होता है, प्रोपेन का ई हटा के ओन लगा दो, क्या लगा दो, तो, तो propane P R O P A N E E हटा क्या लगता है ओन, ओ एन ई, तो क्या बन गया प्रोपेनोन, क्या बन गया प्रोपेनोन। फॉर्मूला क्या होता है, C H three C double bond O और सी एच थ्री, ये है इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। बोलो कर लोगे, एनी प्रॉब्लम प्यारे बच्चों?
यस।
चलिए तो ये रही बच्चों आज की क्लास, कल मिलते हैं इसी समय पर। धन्यवाद, thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study.